बोजन दिन में कम से कम दो बार पोश्टिक आहार लेना चाहिए भोजन से पहले प्रार्थना कीजिए ज्यादा नस्दीक से टीवी नहीं देखो टीवी शौचाले जाने के बाद, बाहर से खेल के आने के बाद और खाना खाने के पहले अपने हाथ अच्छी तरह दोने चाहिए नियमित समय के बाद अपने नाखून काटे घर का कार्या समय पर पूरा करो अपने बालों में रोजाना कंगी करो नियमित धंग से अपने बाल काटे माता पिता की घर के काम में मदद कीजिए रोजाना शोचाले जाना चाहिए ज्यादा पानी नहीं भैलाओ पानी लेने के बाद नल को अच्छी तरह बंद करो पेड लगाओ और उसकी निगरानी रखो और खाने से पहले और खाने के बाद अपने अपने हाथों को साफ करो दूसरों की मदद करो उन्हें क्या चाहिए उसका ध्यान रखो सिर्फ अपने बारे में ना सोचो खाना खाते समय बात मत करो खाना के समय अपना मुह ना खोलो खाना खाने के साथ पानी मत पियो खाने के छोटे छोटे टुकडे करके खाओ और निगलने से पहले अच्छी तरह चबाओ एक ही साथ ज्यादा खाना ना खाओ मेज पर हाथ रखकर मत बैठो हर व्यक्ति के साथ शिष्टा चार का व्यवहार करो अपनी वस्तूओं को दूसरों के साथ मिलके इस्तिमाल करो किसी की साथ स्वार्थी जैसा व्यवहार ना करो सब की साथ शिष्टा चार का व्यवहार करो अपना काम स्वयम करो खेलने के बाद खिलोनों को उनकी जगह पर रखो अपने शिक्षक का आदर करो स्कूल के नियमों का पालन करो रोजाना स्कूल जाओ और स्कूल के दोस्तों के साथ मिल जुल कर रहना चाहिए और अच्छा व्यवहार करना चाहिए अगर तुम्हारे साथ कोई अनुचित व्यवहार करे तु उसकी शिक्षक से शिकायत करो दिन में कम से कम एक बार शिक्षक से शब्रशी लो दिवार, डेस्क और बोर्ड को खराब मत करो साब के साथ नम्रता से व्यवहार करो किसी के नाम का मजाख मत बनाओ और चिड़ाओ नहीं अपने खिलोनों का सब को इस्तमाल करने दो अंजाने व्यक्ती से दूर रहो बगीचे के खिलोनों को नुकसान मत पहुचाओ खेलने की जगह पर कुछ मत खाओ दिवारों और सार्वजनिक वस्तुओं को खराब मत करो कच्रे को कच्रे के डिब्बे में डालो सिर्फ वोश बेसिन में ठूको और किसी भी सार्वजनिक वस्तुओं का नुकसान मत करो सार्वजनिक जगह पर गलत व्यवहार मत करो जानवरों को तंग मत करो असहाय, अपंग और मददगार व्यक्तियों की मदद करो हमेशा विनम्र, इमानदार और सच्चा बनो घर में जाने से पहले घंटी बजाओ सुबह रोजाना जल्दी उठो रात में ज्यादा समय तक मत जागो दिन में दो बार डात साफ करो रोजाना अच्छे से नहाना चाहिए नियमित ढंग से अपने हाथ साफ करो रोजाना साफ सुत्रे कपडे पहनो रोजाना भगवान की प्रार्थना करो रोजाना व्यायाम करो रोज ताजा खाना खाओ अपने आहार में ताजे फल और सबसियां शामिल करें दिन में ज्यादा से ज्यादा पानी पियो घर का काम समय पर पूरा करो खाना खाने से पहले प्रार्थना करो अपने प्रार्थना करो